गर्मी के मौसम में मस्क मेलन खाना तो सभी को पसंद होता है तो आज हम इसकी ice cream बनाने वाले हैं और इसमें यूज़ होंगे इसके बीज भी जो कि हम फेंकेंगे नहीं और वेस्ट भी नहीं होंगे, है ना? तो चलिए बनाते हैं। तो हमने अपने खरबूजे को काट के ले लिया है। अपने ग्राइंडर में डाल लेंगे और साथ में उसके जो बीज हैं वो भी डाल लेंगे। ये बहुत हेल्दी भी होते हैं। तो इसका यूज़ हम करने वाले हैं ice cream में। तो हमने बस इसको डाल लिया है और इसको कर लेंगे ग्राइंड अच्छा और ये अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया है। देखिए कितना बढ़िया सा पेस्ट बन चुका है ना। अब इसको हम छन्नी की हेल्प से छान लेंगे तो जिससे ना ये सारा जूस जूस नीचे पहुँच जाएगा और जो थोड़े थोड़े छिलके रहते हैं ना उसके बीच के वो ऊपर ही रह जाएँगे। तो इसको हम छन्नी की मदद से छान लेंगे अच्छे से और ये खाने में स्वादिष्ट भी लगती है और हेल्दी भी रहती है। और गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा खाना तो सभी को पसंद होता है ना। अभी चाय मर्जी जितनी ठंडी ठंडी चीज़ें बनाओ और खाओ, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमारा ये छन चुका है, इसके ये बीज हम अलग कर देंगे और फिर चलिए अगली प्रोसेस पे चलते हैं। तो इसके लिए हम थोड़ा सा गरम करेंगे क्योंकि इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है ना तो इसकी थिकनेस को हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। इससे क्या होगा, इसका पानी कम हो जाएगा और ये थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, ये जैसे ही गर्म हो गया है, उबाल आने लगा, इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है है ना, और ये थोड़ा सा थिक भी होता जा रहा है। तो इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे जब तक एक थिक सा पेस्ट बन के तैयार नहीं हो जाता है। अब इसको हम करके बंद एक साइड रख देंगे। ये देखिए थिक हो चुका है। जैसे ठंडा होगा तो थोड़ी सी थिकनेस और भी बढ़ जाएगी। और हम एक कप लेते हैं दूध। जब तक हमारा मस्क मेलन ठंडा हो रहा है, हमने एक कप दूध ले लिया है। उसमें एक चौथाई मग उसी मग से चीनी ऐड की है और एक चम्मच लिया है मैंने कॉर्न फ्लोर, तो इसको डाल देंगे। अगर आप चाहें तो कस्टर्ड पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने कॉर्न फ्लोर का यूज़ किया है आज, तो मैंने इसमें डाला है कॉर्न फ्लोर। इसको अच्छे से कर लेंगे बढ़िया सा मिक्स। और देखिए हमारा दूध गर्म होने लगा है, इसमें उबाल भी थोड़ा थोड़ा सा आने लगा है और इसकी थिकनेस भी बढ़ गई है, है ना। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच मिल्क पाउडर, इससे ये थोड़ा सा और थिक हो जाएगा और स्वादिष्ट भी बनेगा, है ना। आप कितनी क्वांटिटी दूध ले रहे हैं उसके हिसाब से सामान ऐड करिएगा। मैंने एक मग मिल्क लिया था बस, तो मैंने उसके हिसाब से अपना सामान डाला है। इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। तब तक अपनी व्हिपिंग क्रीम को बीट कर लेते हैं। तो एक मग से मैंने दो मग क्रीम ली है। वैसे इस ice cream में मैं केवल एक ही मग यूज़ करूँगी और बाकी की एक मग क्रीम को ना साइड में बचा के रख लूँगी, वो किसी दूसरी चीज़ में यूज़ करेंगे। तो हमने इसको बहुत अच्छे से बीट कर लिया है। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप हैंड से भी बीट कर सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, पर कुछ नहीं, शौक़ के लिए आदमी कुछ भी करता है ना। और ये देखिए हमारा ये ठंडा हो चुका है, क्रीम भी बीट हो गई है। अब इसको करते हैं हम मिक्स। तो अपने मिल्क को भी हम इसी में डाल देंगे मस्क मेलन के पेस्ट में, क्योंकि ये दोनों ठंडे हो चुके हैं जब तक हमने क्रीम बीट की है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी जो बीट की हुई क्रीम है ना, उसमें से हम आधी डाल देंगे, क्योंकि हमने दो मग ली थी और हमें एक ही मग क्रीम चाहिए है। तो आधी क्रीम मैंने डाल ली हो और इसको अच्छे से फेंट लेंगे वापस, जिससे सारा कुछ मिक्स हो जाए और इसमें लम्स ना रहे। तो हम इसको अच्छे से बीट कर लेंगे फिर से एक बार, जिससे ये सारा मिक्स हो जाएगा। और इसकी अब ice cream जब आप ट्राई करेंगे ना, तो सच में आपको भी बहुत पसंद आएगी और घर में बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है, इनफैक्ट सभी को पसंद आएगी। तो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। ये मेरा बर्तन थोड़ा सा छोटा हो गया है सामान के हिसाब से, लेकिन अब मैंने सोचा बर, बड़ा बर्तन कौन ही गंदा करे, इसी में बनाते हैं। तो इसको हम थोड़ा सा बीट कर लेंगे रुक रुक के। ये थोड़ी सी नीचे भी गिर गई हमारी, पर ये देखिए अब बहुत अच्छे से बीट हो चुकी है। अब इसको हम फ्रीज़ करने के लिए रखेंगे और इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे अपना वनीला एसेंस। तो मैंने आठ से दस ड्रॉप वनीला एसेंस के ऐड किए हैं और फिर इसको वापस बीट कर लिया बहुत अच्छे से। और चलिए अब इसे फ्रीज़ करेंगे हम, है ना। और फिर फ्रीज़ करने के लिए थोड़ा सा सब्र रखना पड़ता है, क्योंकि सात से आठ घंटा लगता है ना। मैं अक्सर ये रात में बना के रख लेती हूँ, तो बस मुझे टाइम का वेट नहीं करना पड़ता। और ये देखिए हम एक किसी भी कंटेनर में डाल देंगे, चाहे आप कुल्फ़ी बनाएं इसकी, चाहे आप ऐसे किसी डब्बे में जमा लें, आपकी मर्ज़ी। खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है। और ऊपर से थोड़े थोड़े से मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं, थोड़ी सी बादाम, थोड़ा सा हरा पिस्ता। और जो हमारे मस्क मेलन को हमने काटा था ना, उसके छोटे छोटे से पीस बचा लिए थे थोड़े से, तो थोड़े से मस्क मेलन के पीसेस भी डाल देंगे। इससे क्या होता है, जब हम खाते हैं ना तो थोड़ी सी क्रंचीनेस आती है, वो बहुत ही अच्छी लगती है और उसे खाने में बहुत ही मज़ा आता है सच में। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और फिर हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, है ना। अब देखिए सात से आठ घंटे बाद मैं इसको निकाल के लेके आई हूँ और ये कितना बढ़िया सा जम चुका है ना। अब इसको हम करेंगे सर्व, तो इसे हम किसी भी सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और फिर खाओ पियो ऐश करो। और सब बहुत तारीफ़ करने वाले हैं आपकी, क्योंकि ये बहुत ही अमेजिंग है और बहुत ही अच्छा टेस्ट है। साथ में घर पे बनाई है तो हेल्दी भी है, है ना। तो बस इसके लिए भी गर्मी में तो नई नई ice cream एंजॉय करो ना तो कितना अच्छा लगता है। तो देखिए कितनी सुंदर लग रही है और ये और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगे तो इसके लिए एक एक मैंने पुदीना की पत्तियाँ रख दी हैं, जिससे ये और भी ज़्यादा देखने में एकदम रिफ़्रेशिंग लग रही है, है ना। और इससे भी कहीं ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी है।
और तब तक खाओ पियो और ऐश करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ओके बाय, मिलते हैं कल अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग एंजॉय करें। बाय, राधे राधे।